नमस्कार दोस्तों, NG NEWS हरियाणा में आपका स्वागत है। दोस्तों आज होली का पर्व है और होली का पर्व किस प्रकार से मनाया जाता है, एक सुंदर दृश्य है बसंत विहार से दिखाने वाले हैं। बसंत विहार में सभी जातियों के लोग रहते हैं और आपसी भाईचारे से यहाँ पर पर्व मनाया गया होली का त्यौहार। मैंने ऐसा त्यौहार नरवाना के अंदर कभी नहीं देखा जहाँ यहाँ पर देखा भाईचारे से इकट्ठे रहते हैं और इकट्ठे से यहाँ पर जो होली का पर्व है नाचते गाते खुशियाँ बांटते हुए यहाँ पर मनाया गया। आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये सभी यहाँ बस्ती के इस बसंत विहार के लोग हैं और यहाँ पर आपको पता है बड़ी बड़ी आलीशान कोठियाँ हैं और आलीशान कोठियों के ये निवासी हैं इनमें रहने वाले। तो अभी शुरुआत कर ले के होली पर पर्व पर ये क्या कुछ कहना चाहेंगे और इस वीडियो में आपको पूरी तस्वीरें दिखाई जाएगी जहाँ पर एंजॉयमेंट किया गया था सभी के द्वारा। सतबीर दबलैन जी हमारे यहाँ से, इनसे बात कर लेते हैं। प्रधान जी नमस्कार।
सर नमस्कार। सबसे पहले NG NEWS हरियाणा का मैं बसंत विहार कॉलोनी में पहुंचने पर हृदय गहराई से अभिनंदन करता हूं, स्वागत करता हूं।
प्रधान जी, ऐसा जो पर्व है मैंने पहली बार देखा है कि इस प्रकार से आप भाईचारा से मनाते हो और खुशियाँ से, मतलब इस प्रकार का मैंने नरवाना में कहीं नहीं देखा।
नवीन जी, ये आपने बहुत वाजिब क्वेश्चन पूछा। बसंत विहार कॉलोनी में सभी भाईचारे के साथ रहते हैं और जितने भी मकान हैं आज आप देख रहे हैं, सभी मकानवासी आज बड़े हर्षोल्लास के साथ, बड़ी खुशी के साथ गुलाल लगाते हुए, सभी को पानी की बौछार करते हुए आज जो होली का पर्व मनाया है, ये सभी बधाई के पात्र हैं। और हमारे जो बसंत विहार कॉलोनी के जो सारे वासी हैं वो सभी इकट्ठे हैं आज बड़ी खुशी से। और मैं ये सभी के लिए भगवान से प्रार्थना करता हूँ कि आज ये खुशी के मौके पर ये जो गुलाल लगाया गया है ये प्यार का प्रतीक है। और आज आप देख रहे हैं सभी हम इकट्ठे हैं और बड़ी धूमधाम से आज यहाँ जो बसंत विहार कॉलोनी ने जो त्यौहार मनाया है ये एक गवाह है पूरे हरियाणा के लिए। इसी प्रकार से पूरा हरियाणा में मनाना चाहिए।
तो जैसे ये त्यौहार जो मनाया गया, क्या आपने इसे पहले ही प्री प्लान किया गया था भी इस प्रकार से मनाना है या पहले भी आपने मनाया है इसे?
नवीन जी, ये हर साल ही ऐसे मनाते हैं। लगभग चार साल तो मुझे हो गए यहाँ रहते हुए, कोरोना काल को छोड़ करके बिल्कुल चार साल में सभी इकट्ठा होकर के मनाते हैं। और यहाँ सभी यहाँ बड़े जो पार्क में इकट्ठे होते हैं और आप देख रहे थे डीजे की आवाज़ से सारे हमारी माताएं, बहनें, बेटियां सारी नाच रही थी, सारे हमारे बुजुर्ग नाच रहे थे और खुशी के साथ एक दूसरे को गुलाल लगा रहे थे। ये एक प्यार का प्रतीक है, ये एक स्नेह का प्रतीक है, एक भाईचारे का प्रतीक है। इसी प्रकार से सभी ने मनाना चाहिए। आप सभी को होली की हार्दिक शुभकामनाएं, बहुत बहुत मुबारक, बहुत बहुत बधाई।
ठीक है, सभी का नाम पूछेंगे और पूछेंगे। सर नमस्कार, आप भी इसी कॉलोनी से हो?
नमस्कार। जी हाँ।
सर कितने दिनों से जैसे ये होली मनाई जा रही है आपके यहाँ और जैसे हर व्यक्ति यहाँ पर शरीक हुआ है, तो कितने दिनों से ये कार्यक्रम?
जब से ये कॉलोनी है ना, सात आठ साल हो गए होंगे मेरे ख्याल में, सात आठ साल से लगातार इसी पार्क में इसी तरह से ये होली मनाई जा रही है और सारे बढ़ चढ़ करके हिस्सा लेते हैं, रिस्पेक्टिव ऑफ किसी प्रकार की जाति धर्म इसका कोई है नहीं, सारे एक हैं और सारे भाईचारे की भावना से इसमें सात आठ साल से लगातार होली मनाते आ रहे हैं।
हम्म। ठीक है। किताब सिंह मोर है। सर नमस्कार, स्वागत है आपका, होली की बधाई आपको। इधर आ जाइए सर।
नमस्कार नवीन जी, आपको बहुत बहुत बधाई।
सर जो त्यौहार यहाँ देखा है सर कहीं नहीं देखा, और आज जो त्यौहार हम दिखाएंगे पूरे हरियाणा में नहीं पूरी इंडिया में, विदेशों में भी जाती है हमारा चैनल, तो कहीं ना कहीं नरवाना का नाम भी गूंज उठेगा और कहीं ना कहीं ये सीख भी मिलेगी भी इस बसंत बिहार जैसा होना चाहिए अगर कहीं पर इस प्रकार से अगर कोई कॉलोनी बनाई तो।
नवीन जी, आप बिल्कुल सही कह रहे हैं इस बात की, और अच्छी बात है NG NEWS ने इसकी कवरेज की है ताकि ये मैसेज पूरे हरियाणा के अंदर, पूरे नरवाना के अंदर, बल्कि पूरे स्टेट में जाए है।
हम्म।
तो हमने बसंत विहार रेजिडेंट वेलफेयर एसोसिएशन बनाई हुई है। मेरे बगल में साथी खड़े हैं दलवीर शोकन जी, ये प्रधान हमारी कॉलोनी के, कार्यकारिणी बनाई हुई है। तो जब से इनको हमने प्रधान बनाया है और हमारी कार्यकारिणी बनी है, तो हमने एक सामूहिक फैसला लिया हुआ है कि प्रत्येक साल जो भी त्यौहार है हम बड़े हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं। और आज होली का त्यौहार आपने देखा कि कितने हर्षोल्लास के साथ बहुत बढ़िया रंगों का त्यौहार आज मनाया गया और सामूहिक आज खाना किया गया, जिसके अंदर प्रत्येक औरत और प्रत्येक आदमी ने इसका भरपूर आनंद उठाया।
ठीक है, तो क्या नाम बताया था जी?
दलबीर चौक
दलवीर सिंह।
दलबीर शोगन जी प्रधान है। वैसे मुझे नहीं पता था भाई यहाँ पर कोई कमेटी भी बनाई हुई है, लेकिन अच्छी बात और अच्छी सोच के साथ ये कार्यक्रम किया गया।
जो प्रधान है।
अ, प्रधान जी नमस्कार और बधाई आपको होली की।
नमस्कार जी, नमस्कार नमस्कार।
तो प्रधान जी, अ, जैसे ये आपने कितने दिन पहले प- प्लान किया था इस कार्यक्रम के बारे में, जो समिति आपकी बैठी?
नहीं, प्लान तो ऐसा है कि ये सभी के सभी जो पहले से बनता हुआ आ रहा था, तीन साल से हम भी बने हैं, प्रधान बने हैं जब से ये, और बढ़ता जा रहा है। हर साल एक गैदरिंग ज़्यादा से ज़्यादा होती जा रही है। पहले के मार्फत आज 130 मकान इस कॉलोनी के अंदर बने हैं और सारे अब की बार 130 के 30 सब इन्वॉल्व होकर और बढ़िया अपना सबका सहयोग से अच्छा।
ठीक है सर, आ जाओ जी, एक बार आगे आ जाओ। हाँ ना आओ तो जी, आओ आप। भाई सर क्या नाम है?
रामफल रिटायर्ड इंस्पेक्टर सियाग।
भाई जो रामफल जी हैं इन सभी से कुछ खास है। खास क्या मैं बताने वाला हूँ, आज जो इन्होंने डांस किया है ना तहलका मचाएगा। हमारी वीडियो में जो दामन पहरा और कुर्ता पहरा बहुत बढ़िया लगा, मैंने पूरी वीडियो कवरेज करी है, गजब कर दिया। मतलब सभी से मतलब इम्पोर्टेंट क्यों कहा,
नवीन जी, सियाग साहब के बारे में बताना चाहता हूँ, ये समय समय पर है ना, जैसा मौसम होता है ऐसा ही रंग बदल देते हैं।
वैसे ऐसे कन्वर्ट लेते रहते हैं।
और आज खुश, खुशी के मौके पर इन्होंने जो प्रोग्राम किया, जो डांस किया है, ये बधाई के पात्र हैं।
ठीक है, तो मतलब जो ये कार्यक्रम था, इस कार्यक्रम में मेनली टर्निंग पॉइंट इनका बना है। टर्निंग पॉइंट में ये चमके थे और ख़ास भी यही दिखे इनमें, और हमारी वीडियो में भी खास इनको दिखाया जाएगा। लेकिन वैसे तो सभी है बधाई के पात्र, बाकी इन्होंने इस उम्र में भी इस, इतना बढ़िया परफॉर्मेंस करा है, इनके लिए भी बहुत बहुत बधाई सर आपकी। छोड़ दो जी इसको।
मैं रामफल रिटायर्ड इंस्पेक्टर हरियाणा पुलिस है। अपने बेटियां, बूढ़े, जवान बहुए, माताएं, बहनें सबको खुश करने के लिए जो है नहीं बूढ़ों ने भी थोड़ा हा जो है नहीं अपना
रंग दिखाना शुरू कर दिया।
रंग दिखाना ज़रूरी है। भाई अगर हम खुश नहीं होंगे तो जवान बेटे बेटियां कैसे खुश होंगी?
अच्छा,
भाई थोड़ा हाँ हमने भी फंक्शन कर दिया और जो है नहीं
थोड़ा सा एंजॉय कर दिया, ठीक है प्रधान जी, बहुत बहुत धन्यवाद।
एंजॉय कर दिया। हाँ।
हाँ जी, राम राम। कैसी रही होली आपकी?
राम राम जी। बहुत बढ़िया जी।
ठीक है। गुड़िया क्या नाम है बेटा?
कनिका।
कैसी रही यहाँ पर जब तुम यहाँ पर नाच रहे गा रहे थे, कैसा माहौल लगा?
बहुत अच्छा लगा।
बहुत अच्छा लगा।
Yes sir.
हर वर्ष इसी प्रकार से मनाते हो?
Yes sir.
ठीक है बेटा। हाँ जी भाई साहब, तो जो ये यहाँ पर माहौल देखा सर, मैं तो हैरान रह गया इस माहौल को देख के।
नमस्कार जी। हाँ जी। जी।
तो ये जो माहौल है आपने वो कैसे मनाना शुरू कर आज?
सर हमारे को यहाँ चार साढ़े चार साल हो गए, लगभग तीन होली हमने मचा यहाँ पे मनाई है और कोरोना की वजह से एक होली हमारी मिस हो गई, लेकिन हर साल ऐसे ही बिल्कुल हर्षोल्लास के साथ हम होली मनाते हैं, भाईचारे के साथ।
ठीक है भाई साहब, होली पर क्या कुछ कहना है लोगों को?
आज सर हम सारे के सारे बड़े बूढ़े यहाँ पे मेरे दादा चाचा ताऊ सब हैं। आज हम सारे एक ही उम्र में थे। आज सबने मतलब कोई भेदभाव नहीं, सबने बहुत भरपूर तरीके से एंजॉय किया है। और मैं कहता हूँ कि ये जो माहौल है ये सबको जोड़ के रखता है और इस तरीके की यूनिटी बनी रहनी चाहिए। ये आगे आने वाली पीढ़ी के लिए हमारे लिए एक सीख है कि इस तरीके से एक त्यौहार को बनाया जाता है और हमें उसे बरकरार रखना चाहिए। जी।
ठीक है, बहुत
वो मेरा दामन है रे, वो काट दिए चुंदड़ी ही।
उसमें ना के है वही है, वही तो। हाँ जी सर नमस्कार।
वो काट दिया तो रह जाएगा।
नमस्कार सर।
होली का जो त्योहार है सर, आज जो मनाया गया, कहीं ना कहीं नरवाना में एक गूंज उठेगी बसंत विहार की, इस पर क्या कहना सर आपका?
जी सर। सबसे पहले मैं ND NEWS को धन्यवाद करता हूं जो कवरेज लेने के लिए आए हैं, और उसके बाद में यहाँ के जो प्रधान जी है दलबीर शौकन जी, उनका धन्यवाद करता हूँ जो समाज को एकजुट करके आज भाईचारे का संदेश पूरे समाज के अंदर फैला रहे हैं। हरियाणा के अंदर ही नहीं, पूरे भारत के अंदर इस तरह का भाईचारा कायम रहना चाहिए। और मैं आशा और उम्मीद करता हूँ जैसे शौकन जियों ने यहाँ ये सब स्थापित किया है, पूरे समाज के अंदर ये चीज़ें स्थापित होनी चाहिए।
ठीक है, अभी मैं एक शख्स से बात कर रहा हूँ, दिलबाग सिंह गलाडी, हमारे पुलिस प्रशासन की आन बान शान है। नरवाना हो या उचाना हो, जब भी यहाँ आते हैं बड़ा खौफ रहता है इनका लोगों के बीच में। प्रधान जी नमस्कार।
नमस्कार। मैं
आज तो ड्यूटी पर नहीं हो, आज तो पूरा एंजॉय किया।
हाँ नहीं, ड्यूटी पर तो था, लेकिन मैं अपना एस एच ओ साहब को बोल के आया था, मैं दो घंटे की परमिशन दीजिए मेरे को, उन्होंने बड़ी दे दी।
अच्छा अच्छा
मेरे पास तो मेरा यहाँ रेजिडेंस तो नहीं है बस्ती में, मेरा रेजिडेंस तो बाहर है, लेकिन इन्होंने मेरे को बुलाया था और मैं बड़ी खुशी से आया।
अच्छा। अच्छा, तो मैंने सोचा आपका रेजिडेंस यहाँ नहीं।
और मैंने ना ना ना, मेरे को फिर मैंने आके देखा ना, ये मेरे को ऐसा लगा ये मेरा गांव ही है ये।
अच्छा, ये जो कोरडे खा रहे थे ना वो घर पे देखेंगे फिर।
कोई बात नहीं, वो वो वो, परि, वो सारे परिचित ही हैं, सारे हमारे ही हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा
हाँ, तो यहाँ जहाँ खड़े हैं ना पे, यहाँ यहाँ पाँच दस बारह सात आठ तो लोग ऐसे हैं जो मेरे पिता समान है, वो मेरे को बेटा मानते हैं वो।
अच्छा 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 जी,
तो हमने तो बड़ा खुशी का माहौल लगा यार, ये तो सारी जगह होना चाहिए ऐसा तो।
सारा समाज में होना चाहिए, बहुत बढ़िया लगता है, एक जुटते हैं एक दूसरे से लोग।
ठीक है, बहुत बहुत
हाँ।
अमिताभ बच्चन जी से हम बात कर लेते हैं।
वेरी गुड धन्यवाद आपका। हाँ हाँ गुड।
अमिताभ जी क्या कहना कहना चाहोगे? बहुत बढ़िया आपकी लुकिंग, चश्मा और हाइट भी आपकी बिल्कुल अच्छी है।
सबसे पहले तो आपका धन्यवाद करता हूँ NG NEWS का।
सर मैंने जैसा आपको मतलब समझा, अब दिख रहे हो आप, वैसे ही मैंने बोल दिया। मम्मी अमिताभ बच्चन की तरह दिख रहे हो, लग रहा है ना सर?
बहुत अच्छी बात।
उसके लिए भी, उसके लिए भी धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद।
ये आपका हम हृदय की गहराई से अभिनंदन करते हैं, स्वागत करते हैं और जो भी सामाजिक जहाँ भी गतिविधियाँ होती है आप वहाँ पहुँचते हैं। हमारा बसंत विहार पूरी कॉलोनी की ओर से आपको हाथ जोड़ करके अभिनंदन है, स्वागत है, धन्यवाद।
और पूरे भारत के अंदर, पूरे भारत के अंदर इस तरह का त्यौहार मनाया जाए, जहां आज भौतिकवाद के अंदर समाज विघटित हो रहा है।
तो भाई हाँ हाँ हाँ,
हम एक संदेश देना चाहते हैं पूरे बसंत विहार कॉलोनी के लोग, प्रधान जियों की तरफ से या एक सोसाइटी की तरफ से, दलबीर शौकीन की तरफ से, भाई इस तरह जैसे हम लोग इस समाज को एकजुट रख रहे हैं, आप लोग भी पूरे भारत को एकजुट रख के इस तरह का पर्व मना सकते हैं।
तो बहुत बहुत धन्यवाद भाई।
धन्यवाद।
जय नरवाना में या फिर कहीं भी इस प्रकार की अगर कॉलोनी बनाई जाएगी तो ये सीख भी जरूरी है, इस प्रकार से भाईचारा भी बनाना है। अगर इस कॉलोनी की बराबरी करनी है तो भाईचारा और जो रूल रेगुलेशन इन्होंने निभाए, आज देखा मैंने, बहुत बढ़िया लगा। NG NEWS की खास रिपोर्ट दिखाई जा रही है बसंत विहार नरवाना से। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद, जय भारत।